बढ़ते हैं और अब बात करते हैं उस वीडियो की जिसके बाद मानवता को शर्मसार करने के लिए एक बार फिर से सवाल खड़े हो गए हैं, क्योंकि सोशल मीडिया पर एक ऐसी वीडियो वायरल हुई है जो मानवता पर सवाल खड़े कर रही है। मध्य प्रदेश के पन्ना जिले की वीडियो बताई जा रही है जो सिस्टम पर बड़ा सवाल खड़े कर रही है।
आठ सरकारी गाड़ी है एंबुलेंस।
इस वीडियो में एक महिला की डिलीवरी सड़क के किनारे करवाते हुए देखा जा रहा है, जिसे आशा कार्यकर्ता और महिला के परिजन महिलाएं मिलकर करवा रही हैं।
पन्ना ज़िले की शाहनगर लोकेशन बीएलएस है।
सड़क के किनारे टॉर्च की रोशनी में महिला की डिलीवरी करवाते दिखाया जा रहा है। यह पूरा मामला पन्ना जिले के शाहनगर के बनौली इलाके का बताया जा रहा है। रेशमा नाम की आदिवासी जो कि बनौली इलाके की रहने वाली है, 28 अक्टूबर की शाम प्रसव पीड़ा होने पर परिजन ने 108 एम्बुलेंस इमरजेंसी सुविधा के लिए फोन किया। एम्बुलेंस गांव तक पहुंची और महिला को लेकर शाहनगर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के लिए रवाना भी हो गई, लेकिन सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचने से पहले ही एम्बुलेंस का डीजल खत्म हो गया। एम्बुलेंस अंधेरे में ही खड़ी हो गई। अंधेरे में सुनसान इलाके में महिला दर्द से तड़पती रही। महिला का दर्द बढ़ता ही जा रहा था और प्रसव का समय भी नजदीक आ रहा था और कुछ ही देर में महिला ने सड़क के किनारे ही टॉर्च की रोशनी में बच्चे को जन्म दे दिया, जहां ना ही कोई व्यवस्था थी और ना ही कोई सुविधा। सिर्फ सहयोगी और परिजन महिलाओं ने सड़क के किनारे ही डिलीवरी करवाई। और अब यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। शायद आप भी इस तस्वीर को देखने के बाद यही कहेंगे कि क्या ये 21वीं सदी की तस्वीर है। वहीं शिवपुरी शहर के एक सिनेमाघर के परिसर में फिल्मी अंदाज में मारपीट का एक वीडियो।